हलो एवरिवान आम रिधिरण यह वाचिंग स्काइज दे लिमिट सो इस वीडियो में वैसे के लिए हम लोग डिसकस करेंगे स्टूडेंस बहुत दिनों से मुझे क्वेश्चन कर रहे थे कि भाईया वो और चार स्टेट के बारे में बताईए जो इवजी सिगा गाइडलाइन के खिलाफ था और स्टूडेंस के लिए इतना दिनों से लड़ रहा था कौन कौन से स्टेट वेश्च बेंगौल को छोड़के क्योंकि अल्रेडी वेश्च बेंगौल के ऊपर मैंने बहुत सारा वीडियो बनाया है वेश्च बेंगौल का डिसिशन वाइस चैंसिलर का क्या बोल रहे हैं CM क्या बोल रहे है, EM क्या बोल रहे है, पर अभी डिसकस करेंगे वो जो चार स्टेट है, तमिलनाडू, ओडिस्सा, देली, महाराष्टर, ये चार स्टेट से क्या क्या decision लिया जा रहा है, अभी तक कहा तक पहुंचा गया है, वो चार स्टेट से, एक्जाम तो सभी को लेना और अगर इस चैनल पर नहीं है, तो इस चैनल को डिफिनेटली सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल में आपको हर एक educational update, time to time मिलते रहेंगे, तो चलिए, ज्यादा समय लेते हैं, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, तो चलिए, सबसे पहले जान लेते हैं, महाराष् के जो education minister है, वो clearly अभी बोल दिया है, ये modalities के बारे में जो decision आएगा, exam modalities, ये आपका Monday को आएगा, मतलब कल आपको पता चलेगा, कि महाराष्टर से actually क्या decision लिया जा रहा है, पर महाराष्टर से six member का एक group तयार किया गया था, जहाँ पे Mumbai University का VCs भी थे, और वहाँ पे Mumbai University क VC and others भी जो अब बोल सकते हैं, वो members थे, वहाँ पे आदर पांच member, उन्होंने ये decision लिया है, इस time के अंदर maximum से maximum कम effort दे के students का safety दिमाग पे रखते हुए, कुछ ना कुछ किया जाएगा, और students के लिए अच्छा किया जाएगा, students को कोई भी life risk नहीं होगा, ऐसा ही कुछ decision ल लेते हुए, and हर एक चीज दिमाग पे रखते हुए, Supreme Court का decision भी हम लोगों को exam लेना पड़ेगा, और within आप बोल सकते हैं, 30th September महाराष्टर exam लेंगे, ऐसा ही कुछ सोचा जा रहा है, पर अभी तक exam dates announce नहीं किया गया है, महाराष्टर के तरब से, तो महाराष्टर के तरब UGC directives, that all final year examinations, college and universities should be completed by 30th September, state governments are now planning how to conduct exams, the mode, type of questions, Bihar, Assam, Odisha and part of Madhya Pradesh are reeling under the flood situation, जहांपे बिहार, Assam, Odisha and Madhya Pradesh के कुछ पार्ट, यह जो flood situation है, इसको लेके अभी भी आप बोल सकते हैं, struggle कर रहे हैं, इस situation में Delhi से यह बोला जा रहा है, जहांपे Supreme Court already बोल दिया है, तो hopefully Delhi government से within, आप बोल सकते हैं, September 30th exam ले लिया जाएगा, पर अभी भी mode के बारे में and type of questions के बार में discussion नहीं हुआ है, उसके बार में सोचा जाएगा, New Delhi government के तरफ से, अब जो question आता है, मतलब actually Delhi government के तरफ से, next जो state आता है, वो है हम लोगों का, क्या state, Tamil Nadu, Tamil Nadu से यह report आया है, अब देख सकते हैं, report said, a meeting of all vice chancellors of the state universities was convicted on Saturday to discuss the modalities of the final year examination, so far, it has been decided that the exams will be conducted entirely online, मतलब Tamil Nadu में आपका entirely online में exam होगा, केसी student को offline exam देना नहीं पढ़ेगा, Tamil Nadu government से decision लिया गया है, with consultation of, आप बोल सकते हैं, all vcs के साथ consultation करके, यह decision में आया गया है, all state universities के vcs के साथ, यह Saturday जो meeting हुआ था, वहाँ पे यह decision लिया गया है, कि Tamil Nadu में entirely online exam होगा, तो अभी तक हम लोग नहीं जाना, महाराष्टा का decision, देली university या फिर देली university नहीं एक्चुरी, देली जो state universities है, सभी universities के लिए, देली government अभी तक कहां पे पहुँचे है, and Tamil Nadu government से भी important चीज़ बोल दिया गया है, कि इंटरली online में होगा, अब चली आते हैं, Odisha से, अब देख सकते हैं, Ashoka Kumar Das, भाइस चेर्मन अफ ओरिशा, state higher education council, said, nobody can disobey the supreme court order, we will take necessary steps after discussing with the universities, the court has asked us to conduct the final semester or year examination, so there is no other way he added, मतलब इन्हों ने ये बोला है, कि supreme court ने जो बोल दिया है, किसी आप बोल सकते हैं, state वो disobey नहीं कर सकते, तो हम लोगों को exam लेना पड़ेगा, अभी हम लोगों को discuss करना पड़ेगा, हर एक universities के साथ, और हर एक universities के VCS जो decision लेंगे, वो ही follow किया जाएगा, hopefully Odisha में भी within 30 September exam हो जाएगा, क्योंकि अभी तक ना महराष्टर से, ना आप बोल सकते हैं New Delhi से, ना Tamil Nadu से, ना Odisha से postponement का बात किया गया है, जहां पर हर एक किसी के पास Disaster Management Act के तहट वो power है, अगर चाहते हैं तो postpon कर सकते हैं UGC से बात करके, पर एक मात्र वेश्ट बेंगोर ऐसे state है, जो decision लिये हैं कि October में exam लेंगे, otherwise हर एक state अभी यह decision ले रहा है, 30 September से पहले कैसे वो exam ले, तो अभी हर एक state को exam लेना पड़ेगा, हर एक state exam लेंगे, कोई state 30 September से पहले लेंगे, ऐसा ही सोचा जा रहा है, और कोई state जैसे महाराष्टर अभी तक यह announce नहीं किया है, कब तक वो लोग लेंगे, पर hopefully महाराष्टर भी 30 September से पहले ले सकते हैं, या यह भी हो सकता है महाराष्टर वेस्ट बेंगॉल की तरह October या फिर उसके बाद exam लेने के लिए सोचे, पर अभी तक देली, तामिलनाडू, एंड, आप बोल सकते हैं, जो ओडिसा है, उनके तरफ से बोला जा रहा है कि exam September 30 के अंदर लेने के लिए try किया जाएगा, पर अभी तक change भी किया जा सकता है, decision कब हो सकता है exam या अभी तक किसी ने announce नहीं किया है, सिर्फ वेस्ट बेंगॉल से बोला गया है, October में exam होगा, अधर जो states है वो अभी तक discussion कर रहा है, hopefully आपको बहुत ही जल्दी पता चल जाएगा, और महाराष्टा government से क्या बोला जा रहा है, उसको आप कल ही आपको पता चल जाएगा, क्योंकि modalities of exam का decision कल महाराष्टा के जो education minister है, वो publish कर देंगे, तो यही update कुछ आपको मुझे देना था, तो वीडियो कैसा लगा, definitely comment करके बताना, वीडियो अच्छा लगे तो कर देना like and share, और अगर इस चैनल पे नहीं है, तो इस चैनल को definitely subscribe कर लेना, क्योंकि इस चैनल में आपको हर एक educational update time to time मिलते रहेंगे, तो चलिए, ज्यादा समय नहीं लेते हैं, यह वीडियो का जाई पेंट करते हैं, तब तक के लिए, bye bye